हेलो दोस्तों, AK Car Facts के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज आपके सामने है toyota hyryder, या आप इसे Toyota Urban Cruiser Hyryder भी बोल सकते हैं, क्योंकि अर्बन क्रूजर नाम बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो hyryder बोलना ज़्यादा सही रहता है। या आपने एक और गाड़ी देखी होगी मार्केट में, मारुति सुजुकी की ग्रैंड विटारा। ये दोनों गाड़ियाँ सिमिलर दिखती हैं और सिमिलर हैं भी, इंजन इनमें सेम ही मिलता है। इन दोनों में सिर्फ एक ही फ़र्क है कि एक्सटीरियर लुक आपको पूरा डिफरेंट मिलता है, कुछ इस टाइप की आपको की मिल जाती है और ये बहुत बेसिक की है जिससे आप कार को लॉक कर सकते हैं और अनलॉक कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि जब से मारुति सुजुकी की ये रिमोट की आई है तब से यही की आपको दी जा रही है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके फ्रंट लुक में। तो फ्रंट लुक देखने में बहुत शानदार लग रहा है और आपने ग्रैंड विटारा का भी फ्रंट लुक देखा होगा, तो इन दोनों में बहुत ही ज़्यादा चेंजेस हैं। इंटीरियर भले ही सेम दिखता है आपको, लेकिन एक्सटीरियर में आपको बहुत सारे चेंजेस दिख जाते हैं। और इसके फ्रंट में आप देखेंगे तो यहाँ पे लोगो दिख जाता है और पीछे टेक्सचर टाइप का डिज़ाइन दिया गया है ग्लोसी ब्लैक फिनिश में। और यहाँ पे पूरा सराउंडिंग क्रोम दिया जाता है जो देखने में बहुत प्यारा लगता है और थोड़ा सा एग्रेसिव टाइप की डिज़ाइन लगती है। और ऊपर डीआरएल के बीच बीच होके जाता है, जैसे ऊपर डीआरएल दी जाती है और नीचे भी लाइनिंग दी जाती है लाइट की, तो देखने में अच्छा लगता है और प्यारा लगता है। उसके बाद आप देखेंगे तो नीचे यहाँ पे ग्रिल दी गई है ब्लैक कलर में, ये भी देखने में अच्छी लग रही है। और ये भी ब्लैक कलर में पियानो ब्लैक फिनिश में है। और यहाँ पे आपको नंबर प्लेट आ जाती है बिल्कुल सेंटर पे। तो दोनों गाड़ियों में इतनी ज़्यादा कोई खास डिफरेंट नहीं है, सिर्फ एक्सटीरियर का ही डिफरेंट है। और यहाँ लाइटिंग भी सेम दी जाती है, इसमें भी आपको यहाँ पे क्रोम का यूज किया जाता है और यहाँ पे हेडलैम्प दिया जाता है। और यही आपको लो बीम और हाई बीम दोनों के लिए काम किया करता है, मतलब एक ही हेडलैम्प दिया जाता है यहाँ पे। अगर यहाँ पे और सबसे बड़ी बात यह है ये है कि इसमें फॉग लैम्प का ऑप्शन नहीं दिया जाता, फॉग लैम्प दिया ही नहीं जाता। ये तो गलत बात लगती है मुझे, क्योंकि फॉग लैम्प तो कम से कम होना चाहिए, क्योंकि जिन कार्स में फॉग लैम्प नहीं होता तो उनका लुक भी थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। और उसके बाद आप साइड का व्यू देखेंगे तो सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी इसके टायर पे, क्योंकि यहाँ पे आपको सत्रह इंच के टायर मिल रहे हैं और इसके जो एलॉय व्हील हैं वो देखने में बहुत प्यारे लगते हैं। डुअल टोन में डायमंड कट के दिए गए हैं, जो पियानो ब्लैक फिनिश और सिल्वर कट में अच्छे लगते हैं। और यहाँ पे आपको अपोलो के टायर दिए गए हैं। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे हाइब्रिड की बैजिंग दी गई है, क्योंकि ये गाड़ी हाइब्रिड की टेक्नोलॉजी के साथ आती है toyota की। और उसके बाद आप देखेंगे तो ओ आर बी एम पे ही इंडिकेटर दिए गए हैं और आपको डोर हैंडल भी बॉडी कलर पे ही मिलते हैं। और पूरे सराउंडिंग पूरे मिरर पे आपको एक क्रोम की लाइन जाती हुई दिखती है जो बहुत प्यारी लगती है। उसके बाद आप इसकी एक बार लेंथ देखेंगे, क्योंकि ये एक प्रीमियम सेगमेंट की एसयूवी है तो इसकी लेंथ भी उसी हिसाब से तियालीस सौ पैंसठ एम एम की इसमें आपको लेंथ मिल जाती है। ऐसा लगता है कि एक सेवन सीटर एसयूवी है। और एक चीज़ आपने और गौर की होगी कि इसमें अपने सेगमेंट की अपने कंपटीशन में सबसे ज़्यादा लेंथ मिल जाती है। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे दो सौ दस एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस है। सत्तर इंच के इसमें व्हील दिए गए हैं तो उस हिसाब से इतना ग्राउंड क्लियरेंस बहुत अच्छा माना जाता है। और एक चीज़ और है इसमें कि फोर व्हील ड्राइव का भी सपोर्ट मिल जाता है इस गाड़ी में। तो अगर आप कहीं उबड़ खाबड़ रास्तों में भी जाते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, क्योंकि फोर व्हील ड्राइव होती इसीलिए है कि आपकी पूरी जर्नी को आसान बना दे, कोई अगर गड्ढे वड्ढे हैं तो कोई उसमें दिक्कत ना आए, आपको गाड़ी पूरी पार हो जाए। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरा रियर व्यू देखने में बहुत प्यारा लग रहा है और लोगो भी एकदम सेंटर में दिया गया है, उसके चारों तरफ क्रोम दिया गया है। और इसकी जब ये टेल लैंप जलते हुए रात में दिखते हैं तो बहुत प्यारे लगते हैं। मतलब अगर ये रोड में जा रही होती है गाड़ी और टेल लैंप ऑन होते हैं रात के टाइम पे तो लोग एक बार मुड़ के देखते ज़रूर हैं कि ये कौन सी गाड़ी जा रही है। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे वी, क्योंकि वी की बैजिंग लगी है, क्योंकि ये सबसे मतलब टॉप एंड वेरिएंट है और उसी के नीचे हाइब्रिड की भी बैजिंग लगी है और साइड में यहाँ पे अर्बन क्रूजर हाई राइडर की भी बैजिंग लगी हुई है। और नीचे जो छोटे-छोटे से आपके आइस क्यूब टाइप के बल्ब दिख रहे हैं वो बल्ब हैं, अगर अगर यहाँ पे एलईडी का सेटअप होता तो देखने में और भी प्यारा लगता है, लेकिन यहाँ पे येलो टाइप की आपको बल्ब दी गई है। ये टर्न इंडिकेटर और डिफॉगर मतलब फॉगर टाइप की ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दी गई हैं। नीचे आपको सिल्वर कलर में ही पूरी क्लैडिंग मिल जाती है। ओवरऑल अगर इसके डिज़ाइन की बात करें तो देखने में बहुत ही प्यारा लगता है आपको। यहाँ पे ये देखिए सेंटर पे लोगो, ऊपर आप देखेंगे तो शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, यहाँ पे स्टॉप लैंप मिल जाता है, डिफॉगर मिल जाता है और यहाँ नीचे ही आपको रियर वाइपर भी मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको होनी चाहिए थी क्योंकि ये एक टॉप एंड वेरिएंट है। तो यहाँ पे फीचर की कोई कमी नहीं करी गई है, जिस हिसाब से इसका मतलब प्राइस रखा गया है तो Features की कोई कमी नहीं है। और एक बार मैं इसका बूट ओपन करके दिखाता हूँ तो आप देखेंगे तो यहाँ पे अच्छा खासा आपको बूट स्पेस मिल रहा है, दो सौ तिहत्तर लीटर का। दो सौ तिहत्तर लीटर का बूट स्पेस अच्छा खासा होता है, क्योंकि आप अगर कहीं दूरी का सफ़र करने जा रहे हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप अच्छा खासा यहाँ पे सामान कैरी कर सकते हैं। और बूट स्पेस में ही आपको यहाँ पे लैंप भी दिया गया है, तो अगर रात के समय में अगर आप सामान बाहर निकालते हैं तो कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाद मैं आपको बात करता हूँ, यहाँ पे नीचे स्पेयर व्हील दिया जाता है, तो इसमें आपको सत्रह इंच का ही स्पेयर व्हील मिल जाता है। यहाँ पे कोई क्रॉस कटिंग नहीं करी गई है, क्योंकि कुछ कंपनियाँ ऐसी होती हैं कि आपको एक साइज कम देती हैं स्पेयर व्हील। तो यहाँ से मैं अब इसका बूट स्पेस को बंद करता हूँ। और एक चीज़ इसमें और है कि इसमें सिक्सटी फोर्टी का भी ऑप्शन दिया गया है, तो उसको आप थोड़ा सा और इंक्रीज कर सकते हैं। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा सामान है तो उसको फोल्ड करके सीट को अच्छी तरह से आप उसको यूज कर सकते हैं। इस कार की लेंथ तो मैंने आपको बताई दी कि अच्छी खासी मिल जाती है, देखने में ऐसी लगती है कि एक सेवन सीटर एसयूवी है, उसी हिसाब से इसकी विड्थ भी है। देखने में ये भी मतलब अच्छी खासी चौड़ी दिखती है, क्योंकि सत्रह सौ पंचानवे एम एम की विड्थ अच्छी खासी होती है। ये तो एक्सटीरियर का पूरा व्यू मैंने आपको बता दिया। एक बार अब मैं देखता हूँ इंटीरियर में हमें क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड की जा रही है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर देखेंगे, उसके बाद आप जैसे ही डोर ओपन करेंगे तो अच्छा खासा ये डोर भी ओपन होता है, लगभग एट्टी एट्टी फाइव परसेंट का डोर ओपन हो जाता है। तो ये देखने में मतलब आपको ऊपर चढ़ने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पे आप देखेंगे डोर ट्रिम में तो यहाँ पे क्रोम हैंडल दिया गया है, ओ आर बी एम को एडजस्ट करने के बटन दिए गए हैं और पूरा विंडो का दिया गया है, पावर विंडो है और ऊपर टेक्सचर है और यहाँ पे थोड़ा सा हल्का कलर दिया गया है, देखने में प्यारा लग रहा है। और यहाँ पे स्टिचिंग करी गई है जो देखने में थोड़ी सी प्रीमियम फील होती है। लेदर रैप रहती है तो थोड़ा सा प्रीमियम लगती है कि अच्छी खासी प्रीमियम कार है। और नीचे ही आपको यहाँ पे स्पीकर मिल जाता है और यहाँ पे बॉटल होल्डर मिल जाता है, तो एक एक लीटर की बॉटल यहाँ पे बैठ जाएंगी आराम से। तो देखने में ये अच्छी खासी मतलब लग रही है, लग्जरी टाइप की पूरी गाड़ी है। यहाँ पे एम्बिएंट लाइटिंग भी दी गई है, ये ब्लू कलर जल रहा है, लेकिन क्या है पता नहीं, मतलब मैं ये श्योर नहीं हूँ कि एम्बिएंट लाइटिंग है इसमें। इसमें सीट आप देखेंगे तो पावर सीट नहीं दी गई है, इसको आपको मैनुअली एडजस्ट करनी पड़ेगी। यहाँ से आप इसकी हाइट और रिक्लाइन पूरा एंगल सेट कर सकते हैं, लेकिन सीट की पोजीशनिंग बहुत अच्छी है, सीट का टेक्सचर बहुत अच्छा है, सीट का मतलब कंफर्ट बहुत अच्छा है। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ के इसका पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन भी बहुत प्यारा लग रहा है। लेकिन एक चीज़ आपने नोटिस करी होगी कि इसमें क्योंकि ये एक ऑटोमेटिक है तो इसमें दो मतलब पैडल दिए गए हैं, एक एक्सीलेटर के लिए और एक ब्रेक दिया गया है। ये मैनुअल वेरिएंट नहीं है, ऑटोमेटिक वेरिएंट है। और ऊपर भी आप देखेंगे डैशबोर्ड में जहाँ पे हार्ड प्लास्टिक दी गई है और यहाँ पे आप देखेंगे तो टेक्सचर भी। लेकिन एक चीज़ आप देखेंगे एसी नोब में चारों तरफ जहाँ पे भी ग्रैंड विटारा के क्रोम की लाइनिंग रहती थी वहाँ पे यहाँ पे पियानो ब्लैक फिनिश दी गई है। लेकिन एक चीज़ इसमें आपने और गौर नहीं करी होगी कि इसका जो बेस मॉडल होता है ना, उसमें भी आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है और ये तो टॉप एंड वेरिएंट है तो इसमें तो देना ही चाहिए था। और स्टीयरिंग व्हील पूरा लेदर रैप स्टीयरिंग मिल जाता है जो देखने में प्रीमियम लगता है। उसके बाद यहाँ पे साइड में नीचे जो क्रोम टाइप की एक वो लगती है ना, वो और भी ज़्यादा प्रीमियम बना देती है। पूरे स्टीयरिंग के कंट्रोल मिल जाते हैं, क्योंकि टॉप एंड वेरिएंट है तो इसमें आपको क्रूज कंट्रोल वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती हैं। मैं एक बार आपको कार के ऊपर चढ़ के दिखाता हूँ, बैठ के दिखाता हूँ कि हमें क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरा ऑटोमेटिक एसी कंट्रोल दिया गया है, हैजार्ड का बटन दिया गया है और एसी के स्विच बहुत अच्छे लगते हैं, ये बहुत प्रैक्टिकल हैं। और यहाँ पे 9 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है जो एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल एप्पल कार प्ले दोनों सपोर्ट करता है। और इसका जो पूरा टेक्सचर दिया गया है, मतलब दो कलर पे दिया गया है ना, तो और भी प्यारा लगता है, पूरा प्रीमियम लगता है। यहाँ पे एसी के कंट्रोल दिए गए हैं, यहाँ पे आप ऑन और ऑफ कर सकते हैं और पूरा ऑटोमेटिक एसी है, कोई दिक्कत नहीं है। आइडियल स्टोर स्टार्ट स्टॉप बटन दिया गया है, यूएसबी का यहाँ पे वो है पोर्ट है और यहाँ पे 12 वोल्ट का चार्जर सॉकेट में मिल जाता है। और यहाँ पे पूरा मैनुअल नहीं है ये, क्योंकि ऑटोमेटिक गियर बॉक्स है, तो यहाँ पे नीचे कंट्रोल दिए गए हैं। और गियर लीवर के चारों तरफ आप देखेंगे तो क्रोम की लाइन दी गई है जो देखने में प्रीमियम लग रही है। और यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है, जो अच्छी बात है। 18-20 लाख रुपए आप दे रहे हो तो ये सारी चीज़ें होनी चाहिए थी। लेकिन एक चीज़ मैंने शायद गलत बोल दी, यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे सीट के आइकन के ऊपर फ़ैन बना हुआ है, यानी ये वेंटिलेटेड सीट है। मैंने पहले बोला था कि ये पावर सीट नहीं है, लेकिन यहाँ पे कूल्ड सीट आपको मिल जाती है। और ये आर्म रेस्ट है, लेकिन आर्म रेस्ट यहाँ पे कूल्ड नहीं दिया गया है, ये नॉर्मल ही है, लेकिन इसको आप स्लाइड कर सकते हैं, अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। उसके बाद आप पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा खासा प्रीमियम लग रहा है। यहाँ पे ऑटो डिमिंग IRVM दिया गया है, जो ऑटो इसको आप अपने हिसाब से भी सेट कर सकते हैं, लेकिन ये ऑटोमेटिक ही सेट हो जाता है। और यहाँ पे देखेंगे तो कैबिन लाइट दी गई है, इसको शायद ये येलो लाइट दिख रही है, अगर वाइट होती तो और भी अच्छा लगता। और यहाँ पे आपको ग्लास होल्डर मिल रहा है जो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद आपको पैसेंजर साइड के टिकट होल्डर में देखेंगे तो यहाँ पे शायद मिरर है, मिरर भी है और लाइट भी है। ये तो बहुत अच्छी बात है कि आपको लाइट भी मिल रही है। अब मैं एक बार ड्राइवर साइड देखता हूँ तो यहाँ पे मिरर तो है, एक बार ऑन करके देखता हूँ। अरे वाह, यहाँ पे भी लाइट है, तो दोनों साइड आपको लाइट मिल रही है मिरर के साथ है। और इसके बाद आप इस कार की सबसे फेमस चीज़ देखेंगे जो इसका है पूरा ऊपर सनरूफ, इसमें पूरा पैरानॉमिक सनरूफ दिया गया है। तो एक बार मैं नीचे उतर के इसको पूरा आपको दिखाता हूँ कि कितना बड़ा सनरूफ है। ये देखिए पूरा नीचे तक जाता है सनरूफ, और इसमें मुझे तो लगता है चार पांच लोग बाहर निकल के देख सकते हैं और अपनी सेल्फी वगैरह का एंजॉय कर सकते हैं, क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ से आप पूरा सनरूफ को कंट्रोल कर सकते हैं। ये चीज़ें मुझे नहीं आती है, कोई झूठ बोलने वाली बात नहीं, ये सारी चीज़ें मैंने अभी करी नहीं है, सनरूफ वगैरह ओपन नहीं किया है, तो मुझे ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं। और डैशबोर्ड का लुक बहुत प्यारा लग रहा है। जो चीज़ें मुझे पता है वो सारी चीज़ें मैं आपको समझा देता हूँ। इंटीरियर की तो सारी चीज़ें हमने देख ली कि क्या-क्या चीज़ें मिल जाती हैं। अब एक बार हम इसके इंजन की बात करें तो इसमें हमें चौदह सौ नब्बे सीसी का पावरफुल इंजन मिल जाता है, जो इक्यानवे बी एच पी की मैक्सिमम पावर और एक सौ बाईस एन एम का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है। ये फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन है और इसमें माइलेज भी अच्छा खासा क्लेम किया जाता है, क्योंकि ये एक हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ है, तो इसमें सत्ताईस के एम पी एल का माइलेज क्लेम किया जाता है। अब हम एक बार को ड्राइवर साइड देखते हैं कि हमें क्या-क्या चीज़ें मिल जाती हैं। यहाँ भी आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। उसके बाद आप देखेंगे तो इसका डिज़ाइन वही है जो आपको ड्राइवर साइड मिल जाता है, सेम ही है। इसमें कुछ Features चेंज है क्योंकि उसमें ड्राइवर साइड आपको ज़्यादा Features मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको क्रोम में ही ओपनर मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे इंडिविजुअल आपको पावर विंडो का स्विच मिलता है। और उसके बाद आपकी नज़र जाएगी यहाँ पे तो यहाँ पे एसी नॉब वही आपको विटारा ब्रेजा में जैसे आपको क्रोम का मिलता है, तो यहाँ पे आपको पूरा ग्लोसी ब्लैक फिनिश में मिल जाता है। ग्लोव बॉक्स भी अच्छे खासे साइज का मिल जाता है। ड्राइवर और को ड्राइवर साइड दोनों ही आपको वेंटिलेटेड सीट मिल जाती है, यानी कूल्ड सीट मिल जाती है। तो इसमें आप कितनी भी दूरी का सफ़र करें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और एक चीज़ आपने देखी होगी तो इसमें पांचों ही सीट, मतलब ये फाइव सीटर एस यू वी, तो इसमें पांचों ही सीट में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं। तो ये थोड़ा सा अच्छा रहता है, आपको हेड के लिए आराम रहता है कि अगर आप रिलैक्स करना चाहें पीछे तो आप अच्छी तरह से रिलैक्स कर सकते हैं। अब हम पैसेंजर साइड का डोर ओपन करके देखते हैं कि इसमें हमें क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं पीछे पैसेंजर्स के लिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो जो चीज़ें आपको को ड्राइवर साइड मिल रही थी डोर पे, वही सारी चीज़ें मिल रही हैं और डोर भी अच्छा खासा ओपन हो रहा है। तो आपको अंदर जाने में, सीटिंग करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप आसानी से अंदर जाके बैठ सकते हैं। और अच्छा खासा स्पेस भी है पीछे की सीट पे। और इसकी कुशनिंग तो मैंने आपको पहले ही बता दी कि बहुत ही ज़बरदस्त है कि मतलब पीछे आप आराम से सोते हुए जाओ, कहीं भी जाओ, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अच्छी खासी यहाँ पे कूल्ड चीज़ें दी गई हैं, तो आपका पूरा कैबिन भी कूल्ड रहेगा। और यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट भी दिया गया है। तो ये आर्मरेस्ट में मुझे लगता है कि ग्लो मतलब कप होल्डर भी होना चाहिए। एक बार मैं ओपन करके देखता हूँ तो ये ओपन हो नहीं रहा है क्योंकि चारों तरफ से इसमें पन्नी लगी हुई है अभी। तो मैं बहुत कोशिश किया लेकिन ओपन हो नहीं रहा। मैंने फिर ज़बरदस्ती नहीं करी कि कोई बोले कि पूरी पन्नी वगैरह आपने फाड़ दी इसकी। तो मैं अब एक बार पीछे बैठ के तो आपको दिखा देता हूँ कि इसमें किस टाइप से आपको रिलैक्स मिलेगा और लेग रूम किस टाइप से मिलेगा। तो बहुत स्पेस है क्योंकि इसकी लेंथ इतनी ज़्यादा है ना, ये अपने सेगमेंट की सबसे लंबी कार है। उसके बाद आप यहाँ से पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन देखेंगे तो बहुत ही शानदार लग रहा है, प्रीमियम वाली फील आ रही है क्योंकि इसमें आप बीस लाख रुपये खर्च भी करने वाले हो कार पर, तो उस हिसाब से इसमें Features भी मिल रहे हैं और उस टाइप से इसका डिज़ाइन भी मिल रहा है। उसके बाद आप इसका सनरूफ देखिए, बहुत ही बड़ा सनरूफ दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिल रही है। यहाँ पे आपको कैबिन लाइट भी मिल रही है, ये हैंडल भी मिल रहा है, तो मतलब पैसेंजर को बैठने के लिए, तो यहाँ से आप बैठ के। लेकिन एक चीज़ है, यहाँ पे येलो लाइट मिल रही है जो मुझे अच्छी नहीं लगी। अगर वाइट लाइट मिलती तो बात अलग होती। और यहाँ पे एक लीटर का बॉटल तो रखा ही है, तो मतलब आप एक एक लीटर के बॉटल यहाँ पे आराम से फिट हो जाएंगे। इस कार में ऐसी कोई चीज़ है ही नहीं है जो मुझे पसंद ना आई हो। सारी चीज़ें ऐसी है कि मतलब बहुत ही शानदार टाइप की दी गई हैं, आपको उन सभी चीज़ों की ज़रूरत भी है। यहाँ पे आप देखेंगे दोनों साइड ही आपको हैंडल दिया गया है, दोनों साइड आपको कैबिन लाइट दी गई है। तो मतलब ऐसी कोई नहीं है कि जिसकी मैं बुराई करूँ। पूरा डिज़ाइन अच्छा लगता है, फ्रंट लुक हो या बैक लुक हो, पूरा इंटीरियर एक्सटीरियर सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं। और मैंने यहाँ पे आपको फ्यूल टैंक की बात नहीं करी, इसमें 45 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है और 25 से 27 पर लीटर का माइलेज, यानी आपके मज़े ही मज़े हैं। आप इसको कितनी भी दूरी में लेके चले जाएँ, कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। सबसे इंपॉर्टेंट अगर मैं इसकी सेफ्टी की बात करूँ तो इसमें हमें six standard airbags, A B S plus E B D, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और लास्ट में अगर मैं इसकी वारंटी की बात करूँ तो इसमें थ्री ईयर और एक लाख किलोमीटर की वारंटी मिल जाती है। और आप toyota की वारंटी के बारे में और उसकी सर्विस के बारे में तो आप जानते ही हैं कि इसकी सर्विसिंग बहुत अच्छी होती है। इसमें आप मतलब पूरा भरोसा कर सकते हैं, कस्टमर को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अभी कर लीजिए।